खुर वाले जानवरों के लिए बर्फ की मोटी तहप पे रास्ता ढूणना और भागना बहुत मुश्किल का काम है जैसे जैसे सर्दी बढ़ती जाती है इन बर्फीले पहाडों पे एक जानवर की अजारादारी काइम हो जाती है सर्दी एक ऐसा मौसम है जो इनकी खुराग को कमजोर करता है और इनके पास ले आता है खुर वाले जानवरों के लिए बर्फ की मोटी तहप पे रास्ता ढूणना और भागना बहुत मुश्किल का काम है ये कहानी है स्नो लेपर्ड की शुमाली पाकिस्तान में पाया जाने वाला एक खुनखार जानवर इसके लिए सर्दी में बर्फ से ढखे पहाडों और मैदानों में शिकार तलाश करना मुश्किल नहीं है खास कर उस वक्त जब बर्फ की मोटी तै हिमालियन आईबैक्स, मार्खोर, ब्लू शीप और लोकल लाइफ स्टो को भागने में दुश्वारी का सामना पेश करती है शिकार के लिए इनका बर्ताओ स्टॉक एंड चेज वाला है ये अपने शिकार का पीछा करते हैं और उंची चटानों से नीचे गिरने से भी नहीं गबराते अपनी दुम को अपना तवाजन काईम रखने के लिए घुमाते रहते हैं इनकी जिल्द इतनी मोटी है के सैकड़ों फीट गहरी खाई में शिकार के साथ गिरना भी इनको नुकसान नहीं पहुँचाता ये अपने शिकार को नहीं छोड़ सकते इनको छोड़ने का मतलब है भूब वो भी काफी दिनों की